ओम जय श्री हरि विष्णु। जय माता रानी दोस्तों, आपके अपने चैनल Dharm Sadhna में आपका बहुत बहुत स्वागत है। माँ भगवती दुर्गा की कृपा आप और आपके पूरे परिवार पर सदा सर्वदा बनी रहे। दोस्तों, 5 मई 2023 शुक्रवार के दिन वैशाख मास की Purnima तिथि है। इस Purnima को बुद्ध Purnima भी कहा जाता है और वैशाख मास की Purnima पर कुर्म जयंती भी मनाई जाती है। वैशाख स्नान का अंतिम दिन होता है, तो जो भक्त वैशाख मास का स्नान कर रहे हैं या फिर व्रत धारण कर रहे हैं, उन्हें आज के दिन उद्यापन भी करना होता है। तो ये दिन बहुत महत्वपूर्ण होता है। अगर आप पूरे वैशाख मास में स्नान नहीं कर पाते हैं तो मात्र वैशाख मास की Purnima तिथि पर भी अगर आप किसी पवित्र नदी में स्नान कर लेते हैं और गंगा स्नान या फिर पवित्र नदी में स्नान करने के बाद ब्राह्मणों को, जरूरतमंदों को दान दक्षिणा देते हैं, भगवान श्री विष्णु की विधि विधान से पूजा करते हैं, मंदिरों में दीपदान करते हैं, जलाशय के किनारे दीपदान करते हैं, तो वैशाख स्नान के समान ही आपको पुण्यफल प्राप्त होता है। और जो भक्त नहीं जा पाते हैं किसी पवित्र नदी में स्नान के लिए, तो अपने घर में भी ब्रह्म मुहूर्त में उठकर और गंगा जल मिश्रित जल से आप स्नान कर सकते हैं और दान दक्षिणा ये सभी कार्य अगर आप करते हैं तो निश्चित ही वैशाख स्नान के समान आपको पुण्यफल प्राप्त होता है। तो अंतिम दिन है वैशाख स्नान का, जरूर सभी को स्नान करना चाहिए। आज के दिन सुबह जल्दी उठकर और गंगा जल मिश्रित जल से भी स्नान कर सकते हैं, चाहे तो किसी पवित्र नदी में जाकर भी स्नान कर सकते हैं। और आज की वीडियो में मैं आपसे बात करने वाली हूँ पीपल और तुलसी की पूजा विधि के बारे में। Purnima तिथि पर पीपल की पूजा करने से, तुलसी की पूजा करने से लक्ष्मी नारायण की विशेष कृपा आपको प्राप्त होती है। तो पीपल पूजा और तुलसी की पूजा का सही समय क्या होगा, किस प्रकार से हमें पूजा आराधना करनी चाहिए, कौन से मंत्रों का जप करना चाहिए और स्नान दान दीप दान आज किस प्रकार से, मतलब कब और कहाँ करना चाहिए, वैशाख मास की Purnima की पूजा विधि क्या होती है, आज के दिन हमें क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। इसके साथ ही कुछ भक्तों के प्रश्न आए हैं कि सत्यनारायण भगवान की कथा अगर हम स्वयं से करते हैं घर में, तो स्वयं से सत्यनारायण भगवान की कथा करने की विधि क्या होती है और अगर हम स्वयं से भगवान सत्यनारायण की कथा करते हैं तो उसके नियम क्या होते हैं। तो ये संपूर्ण जानकारी वैशाख मास की Purnima से संबंधित आपको आज की वीडियो में मैं शेयर करने वाली हूँ, इसलिए वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए और अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक भी ज़रूर कीजिए, क्योंकि आपके लाइक्स, आपके कमेंट्स ही मेरे लिए एकमात्र ज़रिया हैं जिनसे मुझे पता चलता है कि आपको ये वीडियो अच्छी लगती है और आपके लिए ये वीडियो उपयोगी है। तो अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक तो ज़रूर ही किया करें। इसके साथ ही कमेंट बॉक्स में माता रानी के नाम का जयकारा भी ज़रूर लगाएं, इससे आपको सकारात्मक ऊर्जा की प्राप्ति होती है। और अगर आपका कोई भी सुझाव हो, कोई भी प्रश्न हो या फिर कोई भी विशेष वीडियो देखना चाहते हैं तो उसके लिए भी कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। और चैनल पर पहली बार आए हैं, अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज की वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और बेल बटन को भी प्रेस कर लीजिए। तो इससे ये होगा कि इस चैनल पर जो भी नई वीडियो अपलोड होंगी उनकी नोटिफिकेशन आपको सही समय पर प्राप्त होगी। दोस्तों, 5 मई 2023 को Poornima तिथि का व्रत धारण किया जाएगा। जो भी भक्त Poornima का व्रत धारण करते हैं वो 5 मई को यानी कि शुक्रवार के दिन व्रत धारण करेंगे। तो जो भक्त Poornima तिथि का व्रत धारण कर रहे हैं उन्हें तो पूजा करना ही होता है, लेकिन जो भक्त व्रत नहीं भी करते हैं Poornima का, उन्हें भी आज के दिन विधि विधान से लक्ष्मी नारायण की पूजा करनी चाहिए। और आप ये सभी उपाय जैसे कि चंद्रमा को अर्घ्य देना, लक्ष्मी नारायण की पूजा करना, भगवान सत्यनारायण की पूजा करना, तुलसी और पीपल की पूजा करना, ये सभी कार्य आप कर सकते हैं बिना व्रत धारण किए। तो जरूरी नहीं है कि जो भक्त व्रत करेंगे वही पूजा कर सकते हैं, पूजा कोई भी कर सकता है। तो सबसे पहले जानते हैं कि वैशाख Poornima पर सुबह से लेकर शाम तक कौन से ऐसे जरूरी कार्य हैं जो आपको जरूर करने चाहिए। देखिए, वैशाख Poornima है, सुबह आपको जल्दी उठना है, मतलब स्नान के लिए आपको ब्रह्म मुहूर्त में उठना चाहिए। ब्रह्म मुहूर्त का समय क्या होगा? वैसे तो 3 से 5 बजे तक का जो समय होता है उसे ब्रह्म मुहूर्त कहा जाता है, लेकिन अगर आप 3 बजे नहीं भी उठ पाते हैं तो आप 4 बजे तक उठ जाइए। फिर आप नित्य कर्मों से निवृत्त होकर और 5 बजे तक स्नान कर लीजिए। और स्नान के जल में जैसा मैंने आपको पहले ही बताया, गंगा जल जरूर मिला लीजिए। पहले पात्र में गंगा जल डाल दीजिए, फिर जल से उस पात्र को भर दीजिए और फिर माँ गंगा का मन में ध्यान करते हुए और पवित्र नदियों का स्मरण करते हुए उसी जल से स्नान कर लीजिए। स्नान करने के बाद साफ स्वच्छ वस्त्र धारण कर लीजिए। उसके बाद अपने घर के मंदिर में भगवान श्री हरि विष्णु की विधि विधान से पूजा कर लीजिए। अच्छा, बहुत से भक्तों के प्रश्न आते हैं कि भगवान सूर्यदेव को जल हम पूजा करने से पहले दें या पूजा करने के बाद दें, मतलब पहले घर के मंदिर में पूजा करें या भगवान सूर्यदेव को जल अर्पित करें। देखिए, शास्त्रों के अनुसार स्नान करने के बाद सबसे पहले भगवान सूर्यदेव को जल अर्पित करना चाहिए। तो आप चाहें तो स्नान करने के तुरंत बाद भी जल अर्पित कर सकते हैं या फिर घर के मंदिर में पूजा कर लीजिए भगवान श्री हरि विष्णु की, और जो भी आपके घर के मंदिर में देवी देवता हैं उनकी भी पूजा कर सकते हैं। उसके बाद आप भगवान सूर्यदेव को जल दे सकते हैं। तो ऐसा कोई विशेष बंधन नहीं है कि आप सबसे पहले जल ही देंगे, मतलब आप चाहें तो पहले पूजा कर सकते हैं, बाद में जैसे कि भगवान सूर्यदेव दिखाई देते हैं तो उन्हें देखते हुए, उनका दर्शन करते हुए उन्हें प्रणाम करके भी जल दे सकते हैं। ये पूरी तरह से आपकी अपनी इच्छा पर निर्भर करता है। और अब जैसे कि आप स्नान कर लेते हैं, पूजा कर लेते हैं, भगवान सूर्यदेव को जल अर्पित करते हैं, उसके बाद आपको दान की सामग्री निकालनी है। देखिए, आज दान देना बहुत आवश्यक होता है, तो दान आप किन चीज़ों का कर सकते हैं? देखिए, Poornima तिथि पर सफ़ेद चीज़ों का दान किया जाता है। आप चाहें तो दूध का दान कर सकते हैं, चीनी का दान कर सकते हैं, चावल का दान कर सकते हैं, सफ़ेद वस्त्रों का दान कर सकते हैं, मोती का दान कर सकते हैं, मतलब कोई भी सफ़ेद वस्तु का दान दिया जा सकता है। इसके अलावा भी आप अन्न का दान कर सकते हैं, मतलब किसी भी अन्न का दान कर सकते हैं। धन का दान कर सकते हैं, अपनी इच्छा के अनुसार कितनी भी संख्या में धन दान कर सकते हैं। वस्त्रों का दान कर सकते हैं, फलों का दान कर सकते हैं। अब जैसे कि वैशाख मास है तो इसमें गर्मी से संबंधित जो वस्तुएं होती हैं, जो कि शीतलता प्रदान करने वाली वस्तुएं होती हैं, उनका दान किया जाता है। तो आप चाहें तो घड़े में जल भरकर जल का पात्र किसी ब्राह्मण को दान कर सकते हैं, किसी मंदिर में दान कर सकते हैं, किसी धर्म स्थान में भी दान कर सकते हैं। मतलब आज के दिन जल का पात्र दान करना बहुत श्रेष्ठ माना जाता है। लेकिन जल का दान करते समय एक बात का ध्यान आपको जरूर रखना है, खाली जल का दान कभी नहीं करना चाहिए। या तो आप जल में थोड़ी सी मिश्री, थोड़ा शक्कर डाल दीजिए, मीठा जल ही दान कर दीजिए, या फिर जल के पात्र के साथ शक्कर का दान भी जरूर कीजिए। और हाँ, अपने सामर्थ्य के अनुसार द्रव्य दक्षिणा का दान भी जरूर करना चाहिए। तो इस प्रकार से जल का दान किया जाता है। और मान लीजिए कि आप जल का दान नहीं कर पाते हैं किसी भी कारणवश, तो भी परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। आप चाहें तो अपने घर की छत पर जल का पात्र भरकर रख सकते हैं, उसी के साथ एक पात्र में कुछ दाने मतलब कुछ अनाज भी रख सकते हैं। तो इस प्रकार से अन्न और जल दोनों का दान एक साथ हो जाता है। आटा और शक्कर भूनकर चींटियों के निमित्त आप कहीं पर भी कच्ची जमीन पर डाल सकते हैं। गाय को गुड़ और रोटी दे सकते हैं। इसके अलावा कुत्तों को आप दूध और ब्रेड दे सकते हैं, चाहे तो रोटियां भी दे सकते हैं। मतलब जिस भी प्रकार से संभव हो आज के दिन जीवों को भोजन कराना चाहिए। संभव हो तो किसी ब्राह्मण को घर बुलाकर भोजन कराना चाहिए, लेकिन अगर ऐसा नहीं हो पाता है तो इस प्रकार से भी हम अपनी तरफ से छोटा-छोटा प्रयास कर सकते हैं जीवों के निमित्त भोजन निकालकर। तो ये सभी चीजें दान में ही गिनी जाती हैं, आप कर सकते हैं। और स्नान, दान और पूजा करने के बाद घर के मुख्य द्वार पर स्वास्तिक जरूर बनाइए। आज हल्दी से, कुमकुम से अपने घर के मुख्य द्वार पर स्वास्तिक बनाकर और उसकी आप पंचोपचार विधि से पूजा कर सकते हैं। स्वास्तिक की पूजा बहुत आवश्यक है क्योंकि स्वास्तिक को गणेश का स्वरूप माना गया है। तो भगवान गणेश को अगर आप अपने मुख्य द्वार पर दोनों तरफ विराजित कर देते हैं तो किसी भी प्रकार की नकारात्मक ऊर्जा से और किसी भी प्रकार की परेशानी से आपकी रक्षा हमेशा होती रहती है। हर कार्य में आपको सफलता की भी प्राप्ति होती है। और हाँ, घर में हमेशा सुख समृद्धि बनी रहती है अगर आप घर के मुख्य द्वार पर दोनों तरफ स्वास्तिक बनाते हैं तो। क्योंकि जब हम स्वास्तिक बनाते हैं तो स्वास्तिक के दोनों तरफ दो दो लाइनें खींची जाती हैं जो कि रिद्धि और सिद्धि मानी जाती हैं। और इस प्रकार से रिद्धि सिद्धि के साथ भगवान गणपति हमारे मुख्य द्वार पर विराजमान हो जाते हैं। तो इनकी पूजा जरूर कर लीजिए क्योंकि भगवान गणेश की मूर्ति बनाकर, प्रतिमा बनाकर आप बिना पूजा किए नहीं रह सकते हैं। तो पूजा जरूर कर लीजिए, तभी आपको इस स्वास्तिक का लाभ होता है। और हाँ, घर के शुद्धिकरण के लिए घर में गंगा जल या फिर शुद्ध जल या फिर गौमूत्र का छिड़काव कर सकते हैं। और आपके पास ये चीजें ना हो तो ऐसे में आप शुद्ध जल में थोड़ी हल्दी मिलाकर हल्दी वाले जल का भी छिड़काव कर सकते हैं। ठाकुर जी अगर आपके घर में विराजमान है, लड्डू गोपाल या फिर शालिग्राम जी या फिर शिवलिंग विराजमान है तो उनका अभिषेक करते हैं, उस जल से भी आप चाहें तो पूरे घर में छिड़काव कर सकते हैं। तो शुद्धिकरण के लिए जल का छिड़काव अत्यंत आवश्यक है। और हाँ, Poornima तिथि है, माँ लक्ष्मी का प्रिय दिन है, तो घर की साफ सफाई अच्छे से कर कर रखिए। घर की साफ सफाई मतलब हर चीज व्यवस्थित होनी चाहिए। कहा जाता है कि Poornima पर माँ लक्ष्मी अपने भक्तों के घर आती हैं।
इसलिए घर को व्यवस्थित ढंग से रखिए। घर में धूप बत्ती, अगरबत्ती जलाकर रख सकते हैं, चाहे तो आप अपने घर में इत्र का भी छिड़काव कर सकते हैं। मतलब देखिए, घर का माहौल खुशनुमा रहे, खुशबूदार रहे और व्यवस्थित घर रहे तो माँ लक्ष्मी स्वतः ही आपके घर में प्रवेश कर जाती हैं। और हाँ, घर में जहाँ पर भी आप धन संचित करते हैं, मतलब तिजोरी है, लॉकर है, जहाँ पर भी आप पैसे रखते हैं, धन रखते हैं, उस स्थान पर आपको धूप दीप जरूर दिखाना है। सुबह भी दिखा सकते हैं, चाहे तो शाम के समय भी धूप दीप दिखाकर पूजा कर सकते हैं। और हाँ, पीपल की पूजा आज के दिन अत्यंत आवश्यक होती है, क्योंकि Purnima तिथि पर श्री लक्ष्मी नारायण का वास पीपल के वृक्ष में माना जाता है। तो आज के दिन आपको पीपल की पूजा कब करना चाहिए? देखिए, सुबह सूर्योदय होने के बाद सुबह 10 बजे तक आप पीपल की पूजा कर सकते हैं। मतलब इस समय में आप कभी भी कर सकते हैं। सुबह सूर्योदय के बाद 10 बजे तक जो भी समय आपके पास उपलब्ध हो उसी समय जाकर पीपल की पूजा कर लीजिए। करना क्या है आपको, मीठा जल आज पीपल की जड़ में अर्पित किया जाता है। तो मीठा जल बनाने के लिए एक पात्र ले लीजिए। उसी पात्र में आपको थोड़ा सा गंगा जल डालना है, थोड़ा सा कच्चा दूध अगर आपके पास उपलब्ध हो तो डाल सकते हैं, ना हो तो कोई बात नहीं, शुद्ध जल से उस पात्र को भर दीजिए। उसमें आपको शक्कर डालना है, थोड़ा सा आपको अक्षत डालना है और ये जल का पात्र आप पीपल की जड़ में अर्पित कर दीजिए। उसके बाद धूप दीप दिखाकर पीपल की पूजा कर लीजिए। और हाँ, वहीं पर माँ लक्ष्मी के मंत्र का आप चाहें तो जप कर सकते हैं या फिर ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः इस मंत्र का भी जप कर सकते हैं। आप चाहें तो संयुक्त रूप से श्री हरि विष्णु और माँ लक्ष्मी का जो मंत्र होता है ओम ह्रीम लक्ष्मी नारायणाय नमः, ओम ह्रीम लक्ष्मी नारायणाय नमः, इस मंत्र का भी जप कर सकते हैं। और पीपल की 4 बार या फिर 7 बार या आपके पास समय हो तो 11 बार भी परिक्रमा कर सकते हैं। पीपल की परिक्रमा करके अपने पितरों का ध्यान कीजिए, भगवान लक्ष्मी नारायण का ध्यान कीजिए और प्रार्थना कीजिए कि आपके जीवन में जो भी परेशानियां हैं उनसे आपको मुक्ति मिले। आपकी जो मनोकामना है श्री हरि विष्णु और माँ लक्ष्मी से, इसके साथ ही अपने पितरों से कहिए। निश्चित ही आपके जीवन में जो परेशानियां हैं वो समाप्त होती हैं और मनोकामना कोई भी हो, जब श्री लक्ष्मी नारायण की कृपा प्राप्त हो जाती है तो कोई भी ऐसी वस्तु इस संसार में नहीं जो कि अप्राप्य हो। इसलिए विश्वास के साथ पीपल वृक्ष की पूजा कीजिए। और हाँ, जिस प्रकार से पीपल की पूजा Purnima तिथि के दिन करना आवश्यक होता है, जरूरी होता है, उसी प्रकार से तुलसी की पूजा भी अत्यंत आवश्यक होती है। तो अगर आप पीपल की पूजा नहीं भी कर पाते हैं, जैसे कि बहुत से भक्तों के आसपास पीपल के वृक्ष नहीं होते हैं, तो ऐसे में तुलसी की पूजा तो आप कर ही सकते हैं। घर में ही विराजित होती है तुलसी। तो तुलसी में सुबह आप जैसे कि घर में भगवान श्री विष्णु की पूजा करते हैं, सूर्य भगवान को जल देते हैं, तो उसके बाद तुलसी की जड़ में भी थोड़ा सा कच्चा दूध अर्पित कीजिए, उसके बाद जल अर्पित कीजिए, उसके बाद धूप दीप अर्पित करके तुलसी की पूजा कर लीजिए। आज के दिन तुलसी के पास ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः इस मंत्र का भी जप कर सकते हैं, या फिर महाप्रसाद जननी सर्व सौभाग्यवर्धिनी आदि व्याधि हरा नित्यम तुलसी त्वाम नमोस्तुते इस मंत्र के द्वारा भी तुलसी की पूजा कर सकते हैं। तो अपनी सुविधा के अनुसार किसी भी मंत्र का जप कर लीजिए और तुलसी की परिक्रमा करके अपने मन की कामना भगवान श्री हरि विष्णु और माँ तुलसी से कहिए तो निश्चित ही पूर्ण होती है।
आज का दिन बहुत श्रेष्ठ होता है। वैशाख मास की Purnima साधारण Purnima नहीं होती है, बहुत विशेष होती है। जैसे कि वैशाख मास को माधव मास कहा जाता है, भगवान श्री हरि विष्णु का प्रिय मास होता है। तो इस पूरे महीने में बहुत से ऐसे भक्त हैं जो कि तुलसी पूजा, पीपल पूजा का नियम लेते हैं, उनके लिए भी आज का दिन विशेष होता है। और अगर आप पूरे महीने में ऐसा कोई नियम नहीं भी लेते हैं तब भी कम से कम आज के दिन तो विशेष रूप से माँ तुलसी और पीपल की पूजा जरूर कर लीजिए। और अब बहुत से भक्तों के प्रश्न आए हैं कि भगवान सत्यनारायण की कथा अगर हम स्वयं से करते हैं, ब्राह्मण नहीं बुला पाते हैं, तो खुद से कैसे करें। देखिए, भगवान सत्यनारायण की कथा आप सुबह भी कर सकते हैं, शाम को भी कर सकते हैं। जिस समय आपको भगवान सत्यनारायण की कथा करनी है उस समय स्नान कर लीजिए, साफ स्वच्छ वस्त्र धारण कर लीजिए। घर के मंदिर में अगर आपके पास सत्यनारायण भगवान की मूर्ति है, प्रतिमा है, तो उसे स्थापित कर सकते हैं, नहीं तो भगवान श्री लक्ष्मी नारायण की, जैसे कि भगवान श्री हरि विष्णु और माँ लक्ष्मी की मूर्ति या प्रतिमा आपके पास है तो उसे ही घर के मंदिर में विराजित कर सकते हैं। चाहे तो अलग से चौकी भी लगा सकते हैं, पूरी तरह से आपकी अपनी इच्छा है। तो उनके सामने शुद्ध घी का या तिल तेल का एक दीपक प्रज्वलित कर लीजिए। उसके बाद धूप दीप अर्पित करके उनकी विधि विधान से पूजा कर लीजिए। पीले पुष्प भगवान श्री हरि विष्णु को अर्पित कीजिए, माँ लक्ष्मी को लाल पुष्प अर्पित कीजिए। और विशेष रूप से आज जो भोग अर्पित किया जाता है भगवान सत्यनारायण को, वो होता है चूरमा का प्रसाद, जो कि आटे का चूरमा बनाया जाता है। आटे का या फिर सूजी का आप बना सकते हैं। शुद्ध घी में आपको थोड़ा सा आटा या फिर सूजी को भून लेना है, उसके बाद उसमें शक्कर या फिर भूरा मिला लेना है। इसी को प्रसाद स्वरूप रख सकते हैं, चाहे तो खीर का प्रसाद भी रख सकते हैं। मिठाइयों का प्रसाद भी भगवान सत्यनारायण को लगाया जाता है, तो अपनी इच्छा के अनुसार, सामर्थ्य के अनुसार किसी भी मिठाई का भोग लगा सकते हैं, बताशे का भोग भी लगा सकते हैं। और हाँ, भगवान सत्यनारायण को केले का भोग जरूर लगाया जाता है। इसके साथ ही जो भी ऋतु फल उपलब्ध हो भोग में आप लगा सकते हैं। और हाँ, भगवान सत्यनारायण की कथा की पुस्तक मिल जाती है पूजा की दुकान से, आप चाहें तो ले सकते हैं या फिर आप चाहें तो मतलब फ़ोन से भी, मोबाइल से देखकर भी पढ़ सकते हैं। और अगर आप ऐसा भी नहीं कर पाते हैं तो सभी चीज़ें उपलब्ध करके विधि विधान से भगवान श्री हरि विष्णु और माँ लक्ष्मी की, मतलब भगवान सत्यनारायण की पूजा कर लीजिए। वहीं बैठकर मोबाइल पर भी आप चाहें तो सत्यनारायण भगवान की कथा सुन सकते हैं। और हाँ, कथा पढ़ते समय आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है, जैसे कि अगर हम ब्राह्मण नहीं भी बुलाते हैं तो भी भगवान सत्यनारायण की जब कथा की जाती है तो दक्षिणा और दान जरूर निकालना चाहिए। तो कथा करने से पहले, मतलब जब आप पूजा कर रहे हैं तो पूजा के स्थान पर ही एक सीधा निकाल कर रख दीजिए, जैसे कि आटा, दाल, सब्जियां, फल इत्यादि जो भी दान करना चाहते हैं, मतलब एक व्यक्ति के भोजन की सामग्री कम से कम होनी चाहिए, निकाल कर वहीं पर भगवान श्री हरि विष्णु की जो चौकी इत्यादि आपने स्थापित की है, जहाँ पर आप पूजा कर रहे हैं, पूजा स्थल पर ही रख दीजिए। और भगवान सत्यनारायण की कथा करने के बाद भगवान सत्यनारायण की आरती कीजिए। उसके बाद जो भी प्रसाद आपने अर्पित किया है सभी लोगों में वितरित कीजिए। आपके परिवार के जितने भी सदस्य हैं, दोस्त मित्र, सब में आप वितरित कर सकते हैं। और हाँ, एक चीज़ बताना भूल गई, भगवान सत्यनारायण की कथा में पंचामृत का भोग यानी कि दूध, दही, घी, शहद, शक्कर, इन पांचों चीज़ों को मिलाकर पंचामृत बना लीजिए और इसे भगवान को अर्पित कीजिए। भगवान सत्यनारायण की जब पूजा की जाती है, कथा की जाती है, तो जो भी प्रसाद अर्पित किया जाता है सब में आपको तुलसी का पत्ता भी जरूर डालना होता है। तो विधि विधान से पूरे श्रद्धा भाव से भगवान सत्यनारायण की पूजा आराधना कीजिए। पूजा पूर्ण करने के बाद आरती कीजिए और उसके बाद जो प्रसाद है उसे वितरित कीजिए। और हाँ, जो दान की सामग्री आपने निकाल कर रखी है उसमें भी आपको प्रसाद रखना है, दक्षिणा स्वरूप कुछ पैसे रखने हैं और फिर उसके बाद ये सभी दान की सामग्री किसी ब्राह्मण को, किसी धर्म स्थान में, किसी पुजारी को भिजवा दीजिए। और हाँ, जब आप घर में सत्यनारायण भगवान की कथा करते हैं तो कुछ विशेष बातों का ध्यान रखा जाता है। घर में आज के दिन बिल्कुल भी कलह क्लेश नहीं होना चाहिए, कोई भी वाद विवाद की स्थिति नहीं होनी चाहिए और परिवार का कोई भी सदस्य लहसुन, प्याज, मांस, मदिरा का सेवन आज के दिन ना करे, इस बात का ध्यान रखना चाहिए। Poornima तिथि है, वैशाख मास की Poornima है, बहुत महत्वपूर्ण है। आप अगर इन सभी बातों का ध्यान रखते हैं तो निश्चित ही भगवान श्री लक्ष्मी नारायण की कृपा से, भगवान सत्यनारायण की कृपा से आपके जीवन में हमेशा सुख समृद्धि बनी रहती है। तो उम्मीद करती हूँ आज की वीडियो से आपको लाभ अवश्य होगा। और हाँ, आने वाली वीडियो में आप भगवान सत्यनारायण की कथा भी ज़रूर सुनेंगे, तो आने वाली वीडियो ज़रूर देखिए। मिलती हूँ मैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।